भारत कर रहा है इतिहास का सबसे बड़ा एक्सपेरिमेंट जो बना देगा भारत को दुनिया का सबसे ताकतवर देश। भारत का ये सबसे सीक्रेट मिशन अगर हो गया सफल तो भारत की बराबरी कभी नहीं कर पाएंगे दुनिया के देश। दोस्तों, हमने आपको अब तक भारत के कई मिशंस को लेकर जानकारी दी जो न केवल सीक्रेट मिशंस थे बल्कि इन मिशंस की बदौलत भारत आज कई मामलों में दुनिया का किंग है। उदाहरण के लिए भारत का एक सीक्रेट मिशन जिसके बारे में आप सबने सुन रखा है वो है भारत का काली हथियार, जिसके बारे में कहा जाता है कि ऐसा हथियार आज तक अमेरिका भी नहीं बना पाया। अब भारत इसके कई एडवांस वेरिएंट बना चुका है। रक्षा क्षेत्र की बात करें तो भारत हाइपरसोनिक मिसाइलें, फाइव प्लस जनरेशन के विमान और स्पेस के लिए भी कई मिशन कर रहा है, जिससे अंतरिक्ष में गूढ़ रहस्य बाहर आ पाएंगे। वहीं समुद्र के गहरे राज भी जल्द ही ISRO सामने लाएगा और इसके लिए ISRO समुद्रयान मिशन करने वाला है। लेकिन दोस्तों, ये वो मिशन हैं जो ऑर्डिनरी हैं, यानी इन मिशन में से अगर काली को निकाल दें तो चीन, अमेरिका, रूस जैसे देश ऐसे मिशन कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी जानकारी देने वाले हैं, भारत की ओर से किए जाने वाले एक ऐसे एक्सपेरिमेंट की जानकारी देंगे जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। यह एक्सपेरिमेंट भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा प्रयोग है और ऐसा भारत ने पहले कभी नहीं किया था। एक्सपेरिमेंट इसलिए क्योंकि भारत इसका प्रयोग कर ही रहा है और इसमें सफलता अभी मिलना है और भारत इसका फाइनल टेस्ट करने वाला है। और यकीन मानिए दोस्तों, यदि एक्सपेरिमेंट सफल हो गया तो भारत दुनिया का सबसे ताकतवर, सबसे समृद्ध देश बन जाएगा और सदियों तक भारत की बराबरी कोई देश नहीं कर पाएगा। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए और दोस्तों, इस वीडियो को शेयर और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। हिंदुस्तान कर रहा है सबसे बड़ा प्रयोग, सफल रहा तो भारत बन जाएगा सबसे शक्तिशाली देश। दोस्तों, तमाम तरह के मिशन करने के बाद भारत के वैज्ञानिक कुछ तूफानी करने वाले हैं। दोस्तों, अब भारत के इतिहास का सबसे बड़ा प्रयोग होने वाला है और इसके लिए तमिलनाडु राज्य एक इलाके को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। यहाँ पर सीक्रेट सुरंग बनाई गई है और इस सीक्रेट सुरंग के आसपास भी किसी परिंदे को भी आने जाने की अनुमति नहीं है। यहाँ पर भारत नामुमकिन को मुमकिन करने जा रहा है। भारत लगा हुआ है एक ऐसे सीक्रेट मिशन पर जो अगर कामयाब हो गया तो भारत का मुकाबला अमेरिका, रूस या चीन भी नहीं कर पाएंगे। भारत एक झटके में दुनिया की सुपर पावर बन जाएगा। दरअसल दोस्तों, भारत के बड़े-बड़े परमाणु वैज्ञानिक, पार्टिकल फिजिक्स के जानकार और इंजीनियर तमिलनाडु के नीलगिरी की पहाड़ियों के नीचे बेहद खुफिया तरीके से एक मिशन को अंजाम देने के लिए जुटे हैं। इसके लिए बेहद सीक्रेट तरीके से कम से कम दो किलोमीटर लंबी एक सुरंग बनाई गई है। ये रहस्यमयी सुरंग तमिलनाडु के theni जिले में है और यहाँ पर दुनिया का सबसे खतरनाक प्रयोग शुरू होने जा रहा है। ऐसा प्रयोग ना चीन ने किया है, ना अमेरिका ने और ना ही रूस ने। और इसके लिए मोदी सरकार ने भी पंद्रह सौ करोड़ रुपए का भारी भरकम बजट पास किया हुआ है। इस मिशन की जानकारी अमेरिका सहित चीन और रूस को मिली तो उनके भी कान खड़े हो गए। यह ऐसी टाइट सिक्योरिटी है कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। यह बाकायदा सीसीटीवी सर्विलांस बैरिकेड सैटेलाइट से चौबीस घंटे निगरानी रखी जा रही है और कमांडोज तैनात हैं। भारत के जिस रहस्यमयी सुरंग में ये सीक्रेट मिशन शुरू हो रहा है, वो सुरंग बिल्कुल वैसी है जिस तरह की सुरंग स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हिग्स बोसोन या गॉड पार्टिकल की खोज के लिए इस्तेमाल में लाई गई है। स्विट्जरलैंड में शुरू इस योजना को लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर भी ब्रह्मांड के राज जानने के लिए बहुत बड़ा प्रयोग हो रहा है। यहाँ पर लगे हुए वैज्ञानिकों ने दावा किया था कि गॉड पार्टिकल की मौजूदगी के ठोस सबूत मिले हैं और इस मिशन के तहत European Council for Nuclear Research Laboratories से जुड़े वैज्ञानिक इससे ये साबित करने में जुटे थे कि किसी भी कण में भार क्यों होता है। अगर कणों में भार नहीं होता तो तारे नहीं बन सकते थे, आकाश गंगाएं नहीं होती और परमाणु भी नहीं होते, ब्रह्मांड भी कुछ और ही होता। एक बार जब गॉड पार्टिकल यानी उस मूल कण का वजूद साबित हो गया तो ये पता चल पाएगा कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है। हालांकि दोस्तों, भारत गॉड पार्टिकल पर रिसर्च नहीं कर रहा है, भारत रिसर्च कर रहा है neutrino नाम के कणों पर। दरअसल दोस्तों, 2009 में एक हॉलीवुड मूवी आई थी जिसमें दुनिया की तबाही के कारण सूरज से आए सौर तूफान से धरती के केंद्र में न्यूट्रॉन्स की बढ़ती संख्या को दिखाया गया था। ये बात फिल्म की है, लेकिन न्यूट्रॉन्स असली में भी धरती के चुंबकीय शक्ति, गुरुत्वाकर्षण शक्ति, टेक्टोनिक प्लेट्स आदि पर काफी ज्यादा असर डालते हैं, जबकि इस पर किसी धातु या चीज का कोई असर नहीं हो सकता। इसकी बड़ी वजह है कि इसका वजूद लगभग नहीं के बराबर होता है। दोस्तों, ये हमें दिखाई भी नहीं देता और इससे पकड़ना तो मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। भारत इसी नामुमकिन को मुमकिन करने जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि दुनिया को न्यूट्रिनोज का ज्ञान भारत ने ही दिया था। इससे पहले किसी को ये नहीं मालूम था कि न्यूट्रिनोज कॉस्मिक किरणों में पाए जाते हैं। भारत अब इसके बारे में और जानकारियां जुटा रहा है। भारत ने लगाया दुनिया का सबसे बड़ा चुंबक। कुछ इस तरह से होगा न्यूट्रिनोज पर प्रयोग। जिस लंबी सुरंग में भारत न्यूट्रिनोज से जुड़े प्रयोग कर रहा है, वहां दुनिया का सबसे बड़ा चुंबक लगाया जा रहा है। इस पचास हजार टन के मैग्नेटिक डिटेक्टर की सहायता से neutrino को एक खास सीधी रेखा में लाकर ऑर्गन एटम से टकराया जाएगा। अगर वैज्ञानिक ऐसा करने में कामयाब हो सके तो इससे चार्ज पार्टिकल बाहर आएंगे और इससे कंपन पैदा किया जाना आसान हो जाएगा। इससे पदार्थ बनाए जा सकेंगे। उस नए अनूठे पदार्थ से ऐसा विध्वंसक हथियार बनाया जा सकता है जिसे अगर किसी दुश्मन देश की दिशा में छोड़ दिया जाए तो उसे किसी भी धातु से रोका नहीं जा सकेगा। जब वो देखा ही नहीं जा सकेगा तो रोकना और पकड़ना तो दूर की बात है। हालांकि इस प्रोजेक्ट में जिस neutrino नाम के पार्टिकल पर काम होगा उसे पर्यावरणवादी और इलाके के लोग किलर पार्टिकल कहते हैं। लोगों को डर है कि जब ये लैब शुरू होगी तो क्षेत्र का विनाश कर देगी। उन्हें लगता है कि इस इलाके में रेडिएशन बढ़ेगा। उन्हें यह भी लगता है कि neutrino ऐसा कण है जो किसी भी तरह के संहार में सक्षम है। दोस्तों, आपके बता दें कि neutrino का इस्तेमाल हथियार बनाने में हो सकता है। इस हथियार से किसी भी देश को मिनटों में कहीं भी किसी को भी तबाह किया जा सकता है, क्योंकि neutrino को किसी भी धातु से रोका नहीं जा सकता। लिहाजा इससे ऐसे हथियार बनाए जा सकते हैं जिससे कोई बचाव नहीं होगा और भारत भी इस दिशा में काम कर रहा है, क्योंकि जिस दिशा में अमेरिका, चीन जैसे देश बढ़ रहे हैं, भारत भी ऐसा ही करने या फिर उनसे भी ज्यादा मारक हथियार बनाने को बाध्य हो गया है। किसी पर हमला करने के लिए नहीं बल्कि खुद की रक्षा के लिए। भारत पहले भी इस बात को क्लियर कर चुका है कि भारत खुद की सुरक्षा के लिए ही परमाणु हथियार वगैरह तैयार कर रहा है और भारत पहले कभी भी किसी पर भी हमला नहीं करेगा। खैर दोस्तों, भारत के इस एक्सपेरिमेंट को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।